हेलो इन्वेस्टर्स, मेरा नाम है योगी और हमारी मुलाकात बार बार होगी। तो आज की वीडियो में हम एक बार फिर से बात करने जा रहे हैं Vodafone idea लिमिटेड के बारे में और साथ ही कवर करेंगे इसके रिगार्डिंग कुछ लेटेस्ट अपडेट्स। तो स्टॉक की करंट मार्केट प्राइस की बात करें तो फिलहाल ये स्टॉक हमें एट रुपीज़ पॉइंट थर्टी पैसे पर ट्रेड करते हुए नजर आ रहा है और आज स्टॉक में अराउंड हमें एक वन परसेंट का डाउनफॉल देखने को मिल रहा है। जहाँ रिसेंटली पिछले कुछ दिनों की बात करें तो पिछले पाँच दिनों में Vodafone idea ने अराउंड ट्वेंटी वन परसेंट के पॉजिटिव रिटर्न्स दिए। तो एक तरह से देखा जाए जो बड़ी रैली आनी थी Vodafone idea में वो अब यहाँ पे स्टार्ट हो गई, जहाँ से हम ईजिली अंदाज़ा लगा सकते हैं आने वाले समय में Vodafone idea में आपको इससे भी एक बड़ी रैली देखने को मिलती हुई नजर आ सकती है, जहाँ से आने वाले कुछ दिनों के अंदर ये स्टॉक आपको ईजिली 14 और 15 रुपीज़ के टारगेट्स बहुत जल्द शॉर्ट टर्म में दिखाते हुए नजर आ सकता है। अब रिसेंटली Vodafone idea में जो बड़ी तेज़ी हमें देखने को मिल रही है, इस तेज़ी के पीछे जो पहला मेन रीज़न है वो है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का जो एक सपोर्ट Vodafone idea को काफ़ी लंबे समय से मिलते हुए नजर आ रहा है। जहाँ रिसेंटली देखा जाए तो government of India continuously Vodafone Idea को कई ऐसे सर्वाइवल के पैकेजेस देते हुए नजर आ रही है, जिसके चलते कंपनी के जो रिसेंटली जो नेगेटिव पॉइंट्स थे वो अब धीरे धीरे यहाँ पे पॉजिटिव पॉइंट्स में कन्वर्ट होते हुए नजर आ रहे हैं। जहाँ हाल ही में देखा जाए तो कैबिनेट ने क्लियर किया था जो bank guarantee waiver for telecom, जो कि एक तरह से देखा जाए Vodafone idea के लिए एक काफ़ी बड़ा प्लस पॉइंट यहाँ पे नजर आ रहा है। और जैसे कि जो सबसे बड़ी एक अपडेट यहाँ पे नजर आ रही है, जहाँ पे Vodafone idea और इंडस टावर बहुत जल्द यहाँ पे अपग्रेड होते हुए नजर आ रहे हैं, जिसके चलते जो मार्केट एक्सपर्ट्स है वो फिलहाल Vodafone idea और इंडस टावर के ऊपर काफ़ी बड़े टारगेट्स प्रोवाइड करते हुए नजर आ रहे हैं। जहाँ दूसरी तरफ देखा जाए जो मार्केट एक्सपर्ट्स है वो कंटिन्यूसली Vodafone idea के ऊपर एक बाइंग रेटिंग यहाँ पे सजेस्ट करते हुए नजर आ रहे हैं, क्योंकि सभी को पता है अब Vodafone idea में आपको एक बड़ी रैली बहुत जल्द यहाँ पे देखने को मिलती हुई नजर आएगी। और ये न्यूज़ इसलिए भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि Vodafone idea जब भी अपग्रेड होगा तो बहुत जल्द Vodafone idea अपना जो फाइव जी नेटवर्क है उसे यहाँ पे लॉन्च करेगा। और जहाँ तक फिलहाल जो मार्केट में यहाँ पे जो न्यूज़ेज चल रही है उसके अकॉर्डिंग आने वाले एक या दो महीनों के अंदर Vodafone Idea all over India में जो अपना फाइव जी रोल आउट है उसे यहाँ पे कंप्लीट कर लेगा, जिसके चलते आने वाले कुछ क्वार्टर्स में कंपनी का जो नेट रेवेन्यू हो, कंपनी का जो प्रॉफिट ग्रोथ हो या कंपनी का जो क्लाइंट परसेंटेज है उसमें हमें एक अच्छा खासा ग्रोथ यहाँ पे देखने को मिला। और जैसे कंपनी के क्वार्टर्स के रिजल्ट्स अच्छे आने लगे वैसे कंपनी का जो स्टॉक प्राइस है उसमें हमें एक बड़ी रैली देखने को मिली और स्टॉक का जो प्राइस है उसमें भी हमें एक बूम देखने को मिलेगा आने वाले समय में, जहाँ पे लॉन्ग टर्म में तो आप स्टॉक आपको काफ़ी बड़े टारगेट्स दिखाते हुए नजर आ सकता है, क्योंकि Vodafone idea का जो ऑल टाइम हाई था जो कि मोर देन हमें हंड्रेड रुपीज़ का देखने को मिला था। और अभी एक तरह से देखा जाए तो टेलीकॉम सेक्टर का एक ऐसा पेनी स्टॉक है जो अभी भी हमें काफ़ी ज़्यादा अंडर वैल्यू प्राइस और अभी भी हमें काफ़ी ज़्यादा डिस्काउंटेड प्राइस पे मिलते हुए नजर आ रहा है, जिसमें खुद गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की एक अच्छी खासी होल्डिंग हमें देखने को मिलती हुई नजर आ रही। तो ये कुछ ऐसे की पॉजिटिव पॉइंट्स है जिसके चलते हम ईजिली प्रेडिक्ट कर सकते हैं बहुत जल्द Vodafone idea में एक बड़ी रैली तो हंड्रेड परसेंट आने ही वाली है।
अब स्टॉक के रिगार्डिंग रिसेंटली कुछ दूसरी बड़ी अपडेट्स को कवर करें तो एक तरफ काफ़ी सब्सक्राइबर्स के ये भी कमेंट्स आते हैं कि Vodafone idea में हमें आने वाले समय में काफ़ी बड़ी गिरावट और भी देखने को मिलती हुई नजर आ सकती है। लेकिन मैं आपको मेरे अक्सर मेरे वीडियोस में बोलता हूँ कि इससे नीचे आपको ये स्टॉक अब जाते हुए नजर नहीं आएगा, बल्कि आपको ऊपर के टारगेट्स ही दिखाएगा। क्योंकि एक तरफ देखा जाए तो जब से Vodafone idea ने सक्सेसफुली एफपीओ लॉन्च किया उसके बाद से देखा जाए तो every hour Vodafone Idea around 100 towers install करते हुए नजर आ रहा है 5G के लिए, और ये एक सबसे बड़ा यहाँ पे पॉजिटिव पॉइंट नजर आ रहा है। जहाँ पे अभी भी कुछ लोगों को लगता है कि स्टॉक में आने वाले समय में एक गिरावट यहाँ पे देखने को मिली, लेकिन जहाँ तक मुझे लगता है डेफिनेटली फिलहाल स्टॉक में हमें एक बड़ी रैली बहुत जल्द यहाँ से देखने को मिलेगी, जहाँ से ये स्टॉक आपको ईजिली 16 और मे बी 20 रुपीज़ के टारगेट्स भी दिखाते हुए नजर आ सकता है। क्योंकि Vodafone idea में ऑलरेडी हमें काफ़ी बड़ा करेक्शन रिसेंटली देखने को मिल चुका है, जिसके चलते जो प्रॉफिट बुकिंग होनी थी वो भी ऑलरेडी हमें इसमें देखने को मिल चुकी है। तो फिलहाल अब तो स्टॉक में हमें एक बड़ी रैली का यहाँ पे वेट करना पड़ेगा और जहाँ तक मुझे लगता है आने वाले एक या दो वीक्स के अंदर ही आपको एक बड़ी रैली और एक बड़ी अपडेट Vodafone idea में देखने को मिलेगी, जहाँ से ये स्टॉक आपको बूम होते हुए और मे बी रॉकेट बनते हुए भी नजर आ सकता है शॉर्ट टर्म में। तो आज के लिए बस इतना ही। Vodafone idea में जैसे कोई लेटेस्ट अपडेट या जैसे कोई latest news होगी तो आपको हमारे चैनल पे सबसे पहले वीडियो देखने को मिलेगी। तो वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करो, चैनल पे नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब करो। हम आपके लिए ऐसी स्टॉक मार्केट के वीडियोस लाते रहते हैं, तो वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you.